Hi students, welcome again in online classes. Today's chapter is The Book That Saved the Earth. आज का हमारा टेंथ चैप्टर है The Book That Saved the Earth, जिस किताब ने धरती को बचाया। रिटन बाय क्लेयर बॉयको, जिस किताब ने धरती को बचाया। Lesson name. This story, this lesson is as play. यह कहानी एक नाटक के रूप में है। So let's come to know about the summary of this lesson first. This is a science fantasy. This imaginary story is set out in 25th century. A historian is giving a talk to the audience about the 20th century and telling the audience that the 20th century was often called the era of the book. Okay. Then she talks of the Martian invasion of the earth. That book took place in the year 2050. But in fact the invasion never took place. She says that one old book of nursery rhymes saved the world from a Martian invasion. Invasion means होता attack. Then in 25th century they resumed contact with Mars and they became friends. मतलब क्या है कि यह कहानी एक वैज्ञानिक कहानी है। This is a science fantasy. यह काल्पनिक कहानी 25वीं शताब्दी में घटित घटना के आधार पर है। किसके आधार पर है? 25वीं शताब्दी में घटित हुई घटना के आधार पर। कैसी कहानी है? वैज्ञानिक कहानी। एक इतिहासकार श्रोताओं को 20वीं शताब्दी के बारे में एक भाषण दे रही है और उन्हें बता रही है कि 20वीं सदी को प्राय पुस्तकों के युग के नाम से जाना जाता था। पीरियड ऑफ बुक्स। 20वीं सदी को किसके नाम से जाना जाता था? किताबों के युग के नाम से। तब वह पृथ्वी पर 2040 में मंगल ग्रह के लोगों द्वारा किए गए आक्रमण के बारे में बात करती है, लेकिन वास्तव में यह आक्रमण कभी हुआ नहीं था, क्योंकि ये फैंटेसी है, कल्पना है। 2040 में मंगल ग्रह के लोगों द्वारा पृथ्वी पर आक्रमण के बारे में बात करती है, लेकिन वो किया नहीं गया था आक्रमण, कल्पना है।
वह कहती है कि नर्सरी कक्षा की कविताओं में एक पुरानी किताब से दुनिया को मंगल ग्रह के लोगों के आक्रमण से बचा लिया था। नर्सरी क्लास की कविताओं की एक पुरानी किताब ने जो मंगल ग्रह के लोग थे उनके आक्रमण से बचा लिया था। अब आप कहोगे कि मंगल ग्रह पर लोग कहाँ हैं? कहानी कब की है? 2040 फ्यूचर की। तब 25वीं शताब्दी में उनका मंगल ग्रह के साथ फिर से संपर्क बना और वो दोस्त बन गए। ठीक है, let's start the lesson now. Mother Goose is a well known book of nursery rhymes in English. Mother Goose अंग्रेजी में नर्सरी कक्षा की कविताओं की एक प्रसिद्ध पुस्तक है। मदर गूज नाम की नर्सरी कक्षा की कविताओं की एक प्रसिद्ध पुस्तक। डू यू थिंक, क्या आप सोचते हो, such a book can save planet Earth from a Martian invasion? क्या आप सोचते हो कि ऐसी कोई किताब पृथ्वी ग्रह को मंगल ग्रह के लोगों से बचा सकती है, मंगल ग्रह के लोगों के आक्रमण से? रीड दिस प्ले, इस नाटक को पढ़ो। Set four centuries in the future, जो फ्यूचर में चार शताब्दियों में लिखा गया है, एंड फाइंड आउट, और पता करेंगे, ठीक है, कि कैसे आक्रमण हुआ, कैसे बचाए गए और कैसे वो लोग फ्रेंड बने। कैरेक्टर्स, इस प्ले के, इस नाटक के जो मुख्य पात्र हैं वो हैं हिस्टोरियन, इतिहासकार, lieutenant Iota, lieutenant Iota. Lieutenant की स्पेलिंग देखो, इसको बोलेंगे इंग्लिश में प्रोनाउंसिएशन होता है लेफ्टिनेंट, हिंदी में बोलेंगे lieutenant Iota. Great and mighty think tank. Fourth है सर्जेंट ऊप। फिफ्थ है अप्रेंटिस नूडल। अप्रेंटिस का मतलब होता है सीखने वाला, सीखता। ऑफ स्टेज वॉइस और बाहर से आई हुई आवाज़, मंच के पीछे से। कैप्टन ओमेगा और कैप्टन ओमेगा है। अब यहाँ क्वेश्चंस हैं पहले स्टार्ट करने से पहले। Why was the twenty century called the era of the book? Twenty century को, बीसवीं शताब्दी को पुस्तकों के युग के नाम से क्यों जाना गया था? Who tried to invade the earth? धरती पर आक्रमण करने की कोशिश किसने की? In the twenty first century, इक्कीसवीं शताब्दी में। ओके, टाइम ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी, वक्त है पच्चीसवीं शताब्दी का। प्लेस और जगह है the museum of ancient history, प्राचीन इतिहास का संग्रहालय। म्यूजियम का मतलब होता है a museum is a place where ancient things are kept, जहाँ पुरानी चीज़ों को संग्रह करके रखा जाता है उसको कहते हैं museum. Department of the twenty century on the planet earth, पृथ्वी ग्रह पर बीसवीं शताब्दी का डिपार्टमेंट विभाग। बिफोर राइज, सूर्य उदय होने से पहले। अब प्ले है तो ऐसे ही जो बोलेगा, जो स्पीकर होगा उसका नाम पहले आएगा और उसकी स्टेटमेंट बाद में। बिफोर राइज, सूर्य उदय, उदय होने से पहले। स्पॉटलाइट शाइन्स ऑन हिस्टोरियन, प्रकाश इतिहासकार पर चमकता है। Who is sitting at a table, जो टेबल पर बैठी हुई है। Down right on which is a movie projector, और जिस, और जिस टेबल पर एक मूवी प्रोजेक्टर भी रखा हुआ है। A sign on an easel, easel का मतलब होता है स्टैंड, बिसाइड्स हर रीड्स, उसके पास रखे प्रोजेक्टर स्टैंड पर एक संकेत है, ही हर रीड्स, जिसको वो पढ़ती है। वो संकेत क्या है? म्यूजियम ऑफ एंसेंट हिस्ट्री, प्राचीन इतिहास का संग्रहालय, डिपार्टमेंट ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी, जो ऊपर लिखा था, बीसवीं शताब्दी का विभाग। She stands and bows to audience, वो खड़ी होती है और ऑडियंस का मतलब सुनने वालों के सामने बोझ सिर झुकाती है। अब हिस्टोरियन बोलता है, इतिहासकार। गुड आफ्टरनून, दोपहर बाद की नमस्कार। Welcome to our museum of ancient history, हमारे प्राचीन इतिहास के संग्रहालय में। एंड टू माय डिपार्टमेंट, और मेरे डिपार्टमेंट में। Curiosities of the good old, हमारा विभाग बीसवीं शताब्दी की अजीब वस्तुओं का संग्रह है और आपका स्वागत करता है। For of twenty century. The twenty century was often called the era of book. अब बीसवीं शताब्दी को किसके नाम से जाना जाता था? इरा ऑफ बुक या पीरियड ऑफ बुक, किताबों के युग के नाम से। इन दोज डेज, उन दिनों, there were books about everything, उन दिनों हर चीज़ के बारे में किताबें थी।
From anteaters to Zulus, books taught people how to and when to and where to and why to. कैसे, कब, कहाँ, क्यों। ज़ुलू क्या होता है? एक अफ्रीकन ट्राइब होती है, अफ्रीकन कबीले के लोग। Books taught people how to, उस ज़माने में लोगों को किताबें पढ़ाई जाती थी कि कैसे किताबें पढ़ें, कब पढ़ें, कहाँ पढ़ें, क्यों पढ़ें। They illustrated, educated, punctuated, punctuated and even decorated. वे लोगों को अच्छे से समझाती थी, उन्हें ज्ञान देती थी, एजुकेटेड, पंक्चुएटेड, समय का पाबंद बनाती थी, एंड इवन डेकोरेटेड, और सजाती भी थी, फैशनेबल बताती थी। बट नेक्स्ट पेज है, the strange thing, but the strangest thing a book ever did was to save the earth. लेकिन अजीब बात वो जिसने पृथ्वी की रक्षा की, save the earth. You haven't heard about the Martian invasion of 2040. आपने 2040 में मंगल ग्रह के आक्रमण के बारे में नहीं सुना होगा। टस्क टस्क, अब वो प्रोजेक्टर पर काम कर रही है। What do they teach children nowadays? आजकल बच्चों को क्या पढ़ाते हैं? वेल you know, आपको पता है, the invasion never really happened, वो आक्रमण जो कभी वास्तव में हुआ ही नहीं। Because, क्योंकि अ सिंगल बुक स्टॉप्ड इट, क्योंकि एक किताब ने उस आक्रमण को रोक दिया। What was the book? वो किताब क्या थी? You ask, अब तुम पूछोगे। A noble encyclopedia, a noble एक श्रेष्ठ इंसाइक्लोपीडिया, एक श्रेष्ठ विश्वकोश। इंसाइक्लोपीडिया का मतलब होता है विश्वकोश, पूरी दुनिया का खजाना। A tome about rockets and missiles, रॉकेटों और मिसाइल्स के बारे में एक ग्रंथ। टॉम का मतलब ग्रंथ। A secret file from outer space, बाहरी अंतरिक्ष से संबंधित एक फाइल। नो, नहीं, it was none of those, उनमें से कुछ भी नहीं थी। किन में से? रॉकेट, मिसाइल्स और outer space. It was but here, वह थी लेकिन Let me turn on the historiscope, अब मैं हिस्टोरिस्कोप को चालू करूं, एंड शो यू, और आपको दिखाऊं, what happened many centuries ago in 2040, और आपको दिखाऊं कि 2040 में क्या हुआ था, बहुत शताब्दियों पहले। शी टर्न्स ऑन प्रोजेक्टर, वह प्रोजेक्टर को चालू करती है, एंड पॉइंट्स इट लेफ्ट, और बाईं ओर इशारा करती है। पॉइंट्स का मतलब क्या होता है? इशारा करना। Spotlight on historian goes out, इतिहासकार पर लाइट पड़ती है, and comes up down left on think tank, और फिर बाईं ओर नीचे थिंक टैंक पर आता है, वो प्रकाश आता है। Think tank who is seated on a raised box, जो एक बॉक्स पर बैठा हुआ है, आर्म्स फोल्डेड, हाथ जोड़ करके, फोल्डेड का मतलब जोड़ करके। He has a huge egg shaped head, उसका अंडे जैसा बड़ा सा सिर है। And he wears a long robe decorated with stars and circles, और उसने सितारों और वृत्तों से सुसज्जित एक लंबा चोगा पहना हुआ है। Apprentice Noodle stands besides him, सीखतर नूडल उसके पास खड़ा है। At an elaborate switch board, एक सजे हुए स्विच बोर्ड के पास। A sign on an easel reads, और चित्र बनाने के स्टैंड पर एक संकेत लिखा है। किस पर लिखा है? चित्र बनाने के स्टैंड पर। स्टैंड ईजल को कहते हैं ना। मार्स स्पेस कंट्रोल, क्या लिखा है? मंगल अंतरिक्ष नियंत्रण। मार्स मंगल, स्पेस अंतरिक्ष, कंट्रोल नियंत्रण। Great and mighty think tank commander in chief, महान और शक्तिशाली think tank commander in chief. Before low before entering, प्रवेश से पहले झुकिए, प्रवेश करने से पहले झुकिए। झुकिए का मतलब विश कीजिए, नमस्कार वगैरह कीजिए। नूडल बोइंग, झुकते हुए नूडल कहता है, ओ ग्रेट, अरे महान, एंड माइटी और शक्तिशाली think tank, most powerful and intelligent creature in the whole universe, what are your orders.
हे इस दुनिया के महान और शक्तिशाली थिंक टैंक, सबसे शक्तिशाली और बुद्धिमान थिंक टैंक, मेरे लिए क्या आदेश है? What are your orders, आपके क्या आदेश हैं? थिंक टैंक कहता है, क्योंकि ये कैरेक्टर्स हैं इस प्ले के। पीवीएसली, पीवीएसली का मतलब क्या होता है? चिढ़ते हुए, जेलस फील करते हुए। You left out part of my salutation, आपने मेरे सैल्यूटेशन का कुछ भाग छोड़ दिया है। सैल्यूटेशन जानते हो आप? सैल्यूटेशन का मतलब होता है अभिवादन करना, झुकना। अप्रेंटिस नूडल, प्रशिक्षु नूडल, अप्रेंटिस का मतलब होता है अ पर्सन अंडर प्रैक्टिस, जो काम सीख रहा हो। प्रशिक्षु कहते हैं, सीखतर कह सकते हैं, डिस्पिल कह सकते हैं, शिष्य चेला। Go over the whole thing again, इस प्रक्रिया को दोबारा से करो। Go over the whole thing again, इसे दोबारा से करो। Noodle, it shall be done sir, sir ऐसा हो जाएगा। इन अ सिंग सॉन्ग, एक स्वर में बोलते हुए। O great and mighty think tank, अरे महान और शक्तिशाली think tank, rulers of Mars, मंगल ग्रह के शासक, एंड हर टू मून्स, और उसके दो क्या चंद्रमाओं के शासक, रूलर शासक को कहते हैं। Most powerful and intelligent creature in the whole universe, और पूरी सृष्टि के सबसे ज़्यादा शक्तिशाली और बुद्धिमान शासक। आउट ऑफ ब्रीथ, एक ही स्वर में कहता है, व्हाट आर योर ऑर्डर्स, आपके क्या आदेश हैं, मैं क्या कर सकता हूँ, how can I help you. Think tank कहता है दैट्स बेटर, ये ठीक है। Noodle, I wish to be placed in communication with our manned space probe to that ridiculous little planet we are going to put under our generous rulership. मैं चाहता हूँ कि मानव युक्त अंतरिक्ष परीक्षण की संचार व्यवस्था से मुझे जोड़ दिया जाए। क्या? आई विश, मैं चाहता हूँ, to be placed in communication की बातचीत से जोड़ दिया जाए, with our manner manned space probe to that, ये जानने के लिए। प्रोब का मतलब क्या होता है? छानबीन करना, जानना। Ridiculous little planet we are going to put under our generous rulership, जिस पर मैं शासन करने जा रहा हूं। What do they call it again, उसे किस नाम से जानते हैं? अगेन दोबारा बताइए। नूडल कहता है अर्थ, योर इंटेलिजेंस, पृथ्वी, धरती, जिस पर मैं काम करने जा रहा हूँ, जिस पर मैं शासन करने जा रहा हूँ, उसको किस नाम से जानते हैं? धरती। थिंक टैंक कहता अर्थ, धरती, ऑफकोर्स, निसंदेह। You see how insignificant the place is. आपको पता है कि धरती कितनी महत्वहीन जगह है। बट फर्स्ट, लेकिन पहले समथिंग इम्पोर्टेंट, लेकिन उससे पहले कुछ महत्वपूर्ण। माई मिरर, मेरा दर्पण है। I wish to consult my mirror, मैं अपने दर्पण को देखना चाहता हूँ। नूडल कहता है it shall be done sir, ऐसा ही होगा sir. He hands Think Tank का मिरर, वह थिंक टैंक को क्या देता है? दर्पण देता है, शीशा देता है। Think Tank mirror mirror in my hand, मेरे हाथों में दर्पण दर्पण। Who is the most fantastically fantastically intellectually gifted being in the land, इस स्थान पर सबसे ज़्यादा प्रभावशाली प्राणी कौन है? Off stage voice, off stage voice क्या है? स्टेज के बाहर की आवाज़। आफ्टर अ पॉज, पॉज का मतलब विराम, थोड़ी देर के बाद। You sir, आप हो श्रीमान जी। थिंक टैंक स्मैकिंग मिरर, दर्पण को चाटते हुए, चूमते हुए। क्विकर, जल्दी से। आंसर क्विकर नेक्स्ट टाइम, अगली बार जल्दी से मुझे बताना। I hate a slow mirror, मुझे स्लो मिरर से नफरत है। He admires himself in the mirror, फिर वो दर्पण में खुद की तारीफ करता है। आह, देयर आई एम, अरे यहाँ मैं हूँ। आर वी मार्टियंस, क्या हम मंगलवासी, नॉट अ हैंडसम रेस, क्या हम मंगल पर रहने वाले लोग सुंदर नस्ल के नहीं होते, सुंदर जाति के नहीं होते? So much more attractive than those ugly earth things, earthlings with their tiny heads. हम मंगलवासी छोटे सिर वाले उन कुरूप पृथ्वीवासियों से बहुत ज़्यादा सुंदर होते हैं। So much more attractive than those ugly earthlings, ugly भद्दे अर्थलिंग्स धरती पर रहने वाले, विद their tiny heads छोटे छोटे सिर वाले लोगों से मोर अट्रैक्टिव ज़्यादा सुंदर। Noodle, you keep on exercising your mind. Noodle, तुम अपने दिमाग को एक्टिव रखो।
एंड सम डे, और किसी ना किसी दिन, you will have a balloon brain just like mine, तुम्हारा दिमाग भी मेरे दिमाग जैसा हो जाएगा। कैसा है मेरा दिमाग? बैलून जैसा, बड़ा गुब्बारे जैसा। Noodle, I hope so. Mighty think tank, mighty think tank, शक्तिशाली थिंक टैंक, मैं ऐसी उम्मीद करता हूँ। आई होप सो, मुझे ऐसी उम्मीद है। थिंक टैंक कहता है now contact the space probe, अब अंतरिक्ष के अन्वेषण से संपर्क करो। Now contact the space probe, अन्वेषण क्या हो गया? छानबीन, सर्च, अंतरिक्ष की सर्च से कांटेक्ट करो। I want to invade that primitive ball of mud called earth before lunch. मैं बहुत पुराने उस कीचड़ के गोले जिसे धरती कहते हैं, लंच से पहले उस पर क्या करना चाहता हूँ? इन्वेड करना चाहता हूँ, अटैक करना चाहता हूँ। थिंक टैंक कहता है, आक्रमण करना चाहता हूँ। नूडल कहता है it shall be done sir, sir ऐसा ही हो जाएगा। He adjust levers on switch board, वह लीवर्स पर, वह लीवर्स पर स्विच बोर्ड पर, सॉरी, वह स्विच बोर्ड पर लीवर्स को एडजस्ट करता है। Electronic buzzes and beeps are heard, electronic धुन और घंटियां सी सुनाई देती हैं। एज द कर्टेन्स ओपन, जैसे ही पर्दे खुलते हैं। सीन टू, दूसरे दृश्य में क्या होता है? What guesses are made by think tank, think tank के द्वारा क्या गैस की जाती हैं? About the books found on earth, धरती पर पाई हुई किताबों के बारे में। आफ्टर टाइम, अब वक्त है। अ फ्यू सेकेंड्स लेटर, कुछ वक्त बाद, कुछ सेकंड बाद। Place Mars space control and the Centerville public library, मंगल अंतरिक्ष नियंत्रण कक्ष और सेंटरविले पब्लिक पुस्तकालय, public library. At rise, Captain Omega stands as centre, Captain Omega centres पर खड़ा होता है। Opening and closing card catalogue drawers in a confused fashion, और परेशानी की हालत में नाम पट्टी का लगी हुई दराजों को खोलता है।
Lieutenant Iota is of left, lieutenant lieutenant Iota left की तरफ है। Counting books in a book case, एक बुक केस में किताबों को गिनता है। Sergeant Oop is at right, sergeant Oop right की तरफ है। Opening and closing a book, किताब को खोलता है बंद करता है। टर्निंग इट अपसाइड डाउन, उलट पुलट कर रहा है। सेकिंग इट, हिला रहा है। And then riffling the page and shaking its head, बिना पढ़े पन्ने पलट रहा है और अपना सिर हिला रहा है, सेकिंग हिज हेड। तो आज के लिए इतना ही। आई होप कि आपकी समझ में आया होगा lesson the book that saved, वो किताब जिसने धरती को बचाया। दो एक साइंस के बारे में इमेजिनरी स्टोरी है एंड ऑल्सो एज प्ले और नाटक के रूप में है। आज मैंने आपको पेज 65 तक पढ़ाया है, शायद 65 अभी रह रहा है, कल पढ़ाएँगे। आज के लिए इतना ही। आप इसको दोबारा से रिवाइज करेंगे and try to find more and more about it. Okay, so for today, आज के लिए केवल ये लेसन ही है। Tomorrow you will be assigned the questions based on it. कल आपको इसके बेस पर आधारित क्वेश्चन दिए जाएँगे। Okay, thanks a lot for watching me. Have a nice day.